आज मैं बनाओगी मटन पाई और अगर आपने मेरे चैनल को अभी दख सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें सबसे पहले एक देख्ची में आदा कप ऑईल डालेंगे अब इसमें आठ पाई डालेंगे और इनको एक से दो मिला तक बोन लेंगे बारा या पंद्रा लेसन के जवे डालेंगे दो प्यास डालेंगे मीडियम साइज के एक एंच अद्रक को लेकर उसके तुक्रे करके डालेंगे एक टेबिल स्पून साफित करम मसाला डालेंगे हल्दी डालेंगे हाफ टी स्पून नमक डालेंगे हस्पेसाई का डेट लीडर पानी डालेंगे तीन टमाटर डालेंगे कटे हुए और एक हरी मिर्च अब इसको डखके लो फ्लेम पे पकाएंगे तीन गंटे तीन गंटे हो चुके हैं और अब पाई और यखनी को चान कर अलग कर लेंगे अब एक देखजी में हाफ कप ऑईल डालेंगे एक मीडियम साइज की प्यास टालेंगे और इसको ब्राउन होने तक पकाएंगे प्यास को ब्राउन होने के बाद जो पाई हमने चान कर रखे थे वो डाल देंगे अब इसमें थोड़ी सी यखनी डाल कर पाई को भून लेंगे जब तक के मसाला यकचा हो जाए साथ ही इसमें एक टेबिल स्पून लाल मर्चो का पाउडर डालेंगे मसाला यकचा हो जुका है और जो पाई की यखनी बची थी वो डाल देंगे और इसको दस मिनट तक दम की आंच पे पकाएंगे अब इसमें एक टेबिल स्पून कसूरी मेथी डालेंगे और अगर आप शुर्बा जादा रखना चाहते हैं तो अपने हिसाब से पानी डाल दें और आप इसको मज़ीद 10 मिनट तक पकाएंगे पाएं बन चुके हैं और आप इसको एक बॉल में निकाल देंगे अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेर और सबस्क्राइब जरूर कर दे और अगर आप महंदी में इंटरस्टेड हैं तो मेरे दूसरा चैनल को भी सबस्क्राइब जरूर कर दे और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कुझ जाएब जरूर कर दाएब झाल झाल झाल